अगर आपको बाते करना, अपने दिन के बारे में बताना, किसी इवेंट या फंक्शन के माहौल में लोगों को उर्जा से भर देना अच्छा लगता है, तो एंकर आपके लिए एक अच्छा करियर आप्शन हो सकता है. तो चलते हैं अलोह मुरा की करियर शाला में, एंकर के करियर के बारे में बताने के लिए, आज हमारे साथ हैं मिस सुमती आनंद, जो एक प्रोफेशनल एंकर हैं और बहुत सारे अलग-अलग तरह के इवेंट्स में एंकरिंग कर चुकी हैं. मैं एक अंकर हूँ और मोस्टी अगर मैं किसी को बोलती हूँ कि अरे, I am an anchor तो पहला सव सवाल या आता है कि अरे, कौन से शानल पे आप अंकरिंग के बारे में, तो आज बात करने वाले हैं अंकरिंग के करियर के बारे में, और मैं एक लाइव अंकर हूँ, एक तीवी शो परेमनी, हिंदी में हम उसे सूत्रधार बोलते हैं, एक ऐसा शो जहां पर ओडियन्स आपके सामने है, एक लाइव शो हो रहा है और आप लोग आपकी सामने है, आप लोग उसे इंटराक्ट कर रहे हूँ उस शो को पोस्ट कर रहे हो, तो इस मैं वो आंकर हूँ जहां हम ल तो मैं जब कोड़री लिख होटे हैं, तो मैं जब कोड़े सामने हैं अ जब मोवी लोग लोग भैस में लोग बोइस्ट करते हैं?, प्रेस कंफरेंस ohi है तो अब अच्छिए के बात करूँ तो मैं इवेंट के तू आई आई अच्छिए में ज्यादे मैं जब कॉलेज में थी आजकल हर बच्छी में बहुत ज़स्बॉट है कि नहीं हमसे नहीं मांगना है कोच, you know, हम पानाशली इंडिपेंडेंडेंट होना चाते हैं, अमें खु मैं उन इवेंट्स में काम करने लगें, अगर की बात करें तो, you know, आपको इसे फॉर्म भरने होते थे और इन लोको से नम्मर्स लेने होते थे वहां से मैं अपने इवेंट जूर्णी के शुरुआत करी, या अगर स्टार्टिंग मुझे आद है मैं अपने पहले इवेंट प्लीज माइजे और जाहिए, नहीं हो पाएगा और उन्होंने लिटरली मुझे घर देज दिया तो, वो देन है और आज का देन है अज अगर प्राक्टिस चाहिए, महेनत चाहिए, अगर आपच करना है तो जो सबसे पहली स्किल है, एक्सिलेंट कम्मुनिकेशन स्किल्स और आज कल के ताइम में चाहिए हम वर्चुल बॉर्ल में हो, चाहिए हम एक छोटा सा इंस्ट्राग्रा में बना रहे हो, हमें अपरा फ्रेंदी होना पड़ता है, हम सभी के आज कल फोन्स में एंपराज हैं कम्मुनिकेशन स्किल्स लोगों से बातशीत करना चाहिए, आप टीवी करियर में आंकरिंग करें चाहिए, आप लाइफ करियर में आंकरिंग करें यहीं आपकी कम्मुनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी होनी चाहिए, पर मैंने एक चीज़ संजी है कि आपकी आवाज में होना चाहिए और आपकी अवास सेlles पता ललग नाशागी कि आप इसको एकस्प्ही आपकी प babys HIT को एक स्केल है क्योंकि जो आपके works होते हैं जिस राइप के working hours होते हैं तो आपको बहुत अपना आपने सेहर का बोले, खाने पीने का बोले, अगर आप क्यामरा पे हैं, कोई आपको देख रहा है, तो हर किसी को लगता है कि नहीं, अगर, you know, you should be physically fit. तो आप अच्छे से अपने अपको मेंटेन करके रखना पटता है, फिर आप 12, 12, 13, 14, 14 गंटे भी आप कैमरा और लाइट के सामने हैं, तो वो उस चीज का बहुत प्रेशिर आजाता है. I think there are very basic skills, जो जरूरी है एक मीडिया और एक एक अंकरियर के लिए, उसके लावा अगर में पर्टिकुलरी एक और बहुत जरूरी स्किल है, that you should have this reading, कि आपको पढ़ना पसंथ होना चाहिए, क्योंकि चाहे आप आंकरिंग के किसी भी फिल में जाए, चाहे आप लाइव आंकरिंग करें ती वी शो होस्करें, आप न्यूस अंकर बने, चाहे आप आज बने, बहुत ज़रूरी है कि आपको नया content पढ़ने का शौक होना चाहिए और जैसे आज़कर, you know, हमारी every government, अगर हम हर government की बात करें, किस तरह से सब skills पर focus कर रहे हैं, हमारे schools में skills पर focus किया जा रहा हैं, तो internship लो, on the job सीखो, और इतना अच्छा काम करो, में से फितना बोलती हूँ, इतना अच्छा काम करो, कि वो कंपनी आपको छोड़ी ना बाए, गर आपको पर्टिकुलर मीडिया में जाना है, आपको प्रोडक्शन का काम सीखना है, आपको न्यूस रीडिंग सीखनी है, तो आपके लिए कही ना कही कोर्सेज बहुत रैलिटीशन है, तिर वो तीन साल के डिग्री कोर्सेज भी हो सकते हैं, चाल के कोर्सेज भी हो सकते हैं, डिपलोमा कोर्सेज भी हो सकते हैं, जिस तरह से जो भी आपको सूठ करें. पूछ थी जैसे कि आपने बताया कि स्कूल के टाइम से इंटर्णशिप करना शुरू करना चिए जैसे कि आप अप्लाइ कर था था उसमें क्या होता है वह सुप नाम के लिए काम करता है कि बिसिकली वह चीजे नहीं परवाइड करते हैं तो हम ऐसे कौन से इंटर्णशिप जिसे कि हमें ज़ादा खायदे मशनुब रहे हो रहे हो र्म अचाल के अंडर इंटर्णशिप नहीं बोल रहे हो रने को आज कल हम अज कल अब को तो हम वonents कर तो करते हैं को के अगर आप काम कर रहे हो हम उसे वालेंटीर करना बोलेंगे इंटर्णशिप जिसे आपने काकि आपने काफ के जगा अप्लाई किया है और वो सही चीज़े प्रोवाइड नहीं करें अगर हम बात करें कि वो आपको स्टाइपन नहीं दे है या कुछ सालरे नहीं दे रहे है वो इस एज पे एक्सपेक्ट करना मुश्किल है और इस वान रीजन मुझे आदे जब मैंने कॉल कि अगर कर ली होती है तो I would have been something like मुझे आज ऐसा लगता है कि मुझे बहुत बड़े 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 स्टेशन में इंटर्शिप मिल गई थी बहुत बड़ जिसके अंगर इंटर्शिप करने को मिलीती है अगर मैं स्टार्टिं पेक्टी बात करूँ अगर आप जिसे मैंने का कि 99 देज आपका इंटर्शिप करना बहुत जरूरी है मीडिया चानल्स में थ्री मंस की इंटर्शिप होती है यह कुछ कंपनी इसको सिक्स मंस भी स्ट्रेच करते हैं कि हॉलिडेज मिला के वो 99 देज सिक्स मंस हो जाता है उसके बाद कंपनी इस तार्ट पे इसके बाद तो देज नो बाद अगर आपको काम अच्छा है एक और बहुत अच्छी चीज़ है कि अगर आपको एक कम ऐड़ नहीं मिल रहा है चाई वो पसनल ग्रोथ है कारे रियो अपको लगजा है कि मैं नही चीज़े सीखर है रह हूं और मिरि जालरी भी भी बढ़ र नहीं चीज़े नहीं कर पा रहा हूँ और मैं पुरानी चीजों में अच्छे से एक्सपर्ट हो चुका हूँ तो मुव तो एनादर कमपनी और आप एक रेज एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर आप 20 कमा रहे हैं तो में और नेक्स कमपनी में आपको 25 निजा या 30 निजा इपेंडिंग आपकी स्केल्स कितनी ड्वेलप हो चुकी हैं और आपका काम कितना अच्छा है अगर हम इंटर्शिप भी करते हैं अगर हम इंटर्शिप भी करते हैं अगर हम इंटर्शिप भी ले रहे हैं पढ़ना मत चोना नई चीज़े सीखना मत चोना that's something more अगर हम इंटर्शिप भी करते हैं